Dear students welcome in math class chapter हमारा सेकंड कंटिन्यू polynomials exercise 2.5 sum number second करेंगे आज हम। Evaluate the following product without multiplying directly product होता है कि हमारे पास टू या थ्री डिजिट्स का जो रिज़ल्ट आता है मल्टीप्लाई का, उसको बोलते हैं प्रोडक्ट विदाउट मल्टीप्लाइंग डायरेक्टली हमने इसको डायरेक्ट यानी सीधा मल्टीप्लाई नहीं करना है। इसको हमने ब्रेक करके बाय हमने फॉर्मूलाज की हेल्प से इसको सॉल्व करना है। इसको कैसे करेंगे हम? सबसे पहले हमने टू पार्ट्स में ब्रेक करेंगे इसको। हम देखेंगे ये कौन सी ज़ीरो वाली संख्या के नियरेस्ट है। ये हमारे पास वन हंड्रेड के नियरेस्ट है तो इसको वन हंड्रेड प्लस में थ्री जैसे स्पीक किया ऐसे ही राइट कर लिया। वन हंड्रेड सेवन अब हमने पहचान करनी है इसमें कौन सी आइडेंटिटी हम यूज़ करेंगे। अब देखो फ़र्स्ट नंबर सेम है, यानी एक्स हमारा सेम है, एक्स प्लस में एक्स प्लस में। अब यहाँ पे ये दोनों नंबर डिफरेंट है तो हमारे पास यानी ये ए है, ये बी है। तो x प्लस में ए और x प्लस में बी वाली आइडेंटिटी इसके अंदर हम यूज़ करेंगे। उस आइडेंटिटी का फॉर्मूला क्या है हमारे पास? X का स्क्वायर, जो ए बी है उन दोनों को एक बार हम प्लस करेंगे और वेरिएबल हमारा मल्टीप्लाई में, प्लस में और ए बी हमारा मल्टीप्लाई में। ओके, जैसे हमारे पास x का स्क्वायर हो जाएगा और ए बी का स्क्वायर हो जाएगा और दोनों को एक बार हमारे पास दोनों के सेम आएँगे, प्लस करेंगे। अब उसकी हेल्प से, इस आइडेंटिटी की हेल्प से देखो फ़र्स्ट नंबर हमारे पास x क्या है, हंड्रेड, तो हंड्रेड का स्क्वायर प्लस में a और b हमारे पास इसके अंदर क्या है, थ्री एंड सेवन, दोनों प्लस के हैं, साइन प्लस का ही रहेगा। मल्टीप्लाई में हंड्रेड और प्लस में ए और बी, यानी थ्री मल्टीप्लाई सेवन। अब इसको सोल्व करेंगे, हंड्रेड का स्क्वायर करेंगे, ज़ीरो का स्क्वायर तो डबल ज़ीरो, टू ज़ीरो है तो फोर ज़ीरो आएँगे आपकी। थ्री प्लस में seven, nine sorry ten, ten plus में हंड्रेड तो वन थाउजेंड, प्लस में three multiply seven, three seven जा ट्वेंटी वन। अब टेन थाउजेंड प्लस में वन थाउजेंड, इलेवन थाउजेंड हो गए, इलेवन थाउजेंड और ट्वेंटी वन यानी eleven thousand twenty one. This is your answer. Okay, अब हमारे पास सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में देखो ये किस जीरो वाली संख्या, पहले तो हमने इस क्वेश्चंस को ब्रेक करना है टू पार्ट्स के अंदर और हम चेक करेंगे ये किस जीरो वाली संख्या के नियरेस्ट है। ये हमारा हंड्रेड के नियरेस्ट है, ये भी हमारा हंड्रेड के नियरेस्ट है, यानी हंड्रेड, लेकिन इसमें हमारे पास हंड्रेड में से माइनस फाइव करेंगे तभी हमारा नाइन्टी फाइव आएगा। यहाँ पे हंड्रेड में से माइनस फोर करेंगे तभी हमारा नाइन्टी सिक्स आएगा। अब ऑब्जर्व करेंगे कि हमारा इसके अंदर कौन सी आइडेंटिटी यूज होगी। देखो हमारे पास फर्स्ट नंबर सेम, सेकंड अलग अलग है, तो it means x minus में ए और x minus में b, और फॉर्मूला वही है x का स्क्वायर प्लस में दोनों के साइन से प्लस करते हैं, यानी प्लस का मतलब होता है जिसका जो साइन है वही रहेगा। ए माइनस में बी यानी प्लस का ए या प्लस का बी लिखें तो यानी माइनस का ए है तो माइनस का बी लिखेंगे, और मल्टीप्लाई में एक्स वेरिएबल और प्लस में ए माइनस बी यानी ए और माइनस में बी, इनके साइन इनके साथ में रहेंगे। अब हमारे पास एक्स से क्या है, हंड्रेड, हंड्रेड का स्क्वायर करेंगे फिर प्लस इनके साइन साथ में, ए बी हमारे पास क्या है माइनस फाइव है और बी हमारे पास क्या है माइनस फोर, माइनस फोर और मल्टीप्लाई में हंड्रेड, फिर प्लस में माइनस फाइव और माइनस फोर, साइन इनके साथ में रखेंगे। हंड्रेड का स्क्वायर वही हमारे पास डबल जीरो की फोर जीरो हो जाएगी, माइनस के फाइव और माइनस के फोर सेम साइन है तो माइनस के ऐड करेंगे, माइनस के फाइव और माइनस के फोर माइनस के नाइन हो गए और मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस के नाइन मल्टीप्लाई में हंड्रेड, माइनस और माइनस की मल्टीप्लाई, दो सेम साइन की मल्टीप्लाई हमेशा प्लस होती है, चाहे दोनों वो माइनस के हों या दोनों प्लस के हों। तो हमारे पास नाइन फोर जा ट्वेंटी। अब इसको टेन थाउजेंड, अब माइनस और प्लस की मल्टीप्लाई, माइनस नाइन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन हंड्रेड प्लस में ट्वेंटी। जब इसको हम माइनस करेंगे टेन थाउजेंड में से नाइन हंड्रेड गए तो हमारे पास क्या हुए नाइन्टी वन हंड्रेड प्लस में ट्वेंटी, रिजल्ट हमारा क्या आएगा nine thousand one hundred twenty. तो this is your answer. इसी का अब हम थर्ड पार्ट करेंगे। थर्ड पार्ट में क्या है देखो वन हंड्रेड फोर, ये आपका वन हंड्रेड प्लस में फोर और ये हमारा हंड्रेड से कम है तो हंड्रेड से कितना कम है फोर। अब इसमें ऑब्जर्व किया कि हमारे पास आइडेंटिटी कौन सी यूज करेगी, फर्स्ट नंबर दोनों में सेम है और सेकंड नंबर भी दोनों में सेम है, यानी ए भी दोनों में सेम है और बी भी दोनों में सेम है, यानी इसको नाम देंगे हम ए प्लस बी और A minus B. A plus B और ए माइनस बी को कैसे ओपन करते हैं, ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर, क्योंकि अगर ए से ए का मल्टीप्लाई करेंगे ए स्क्वायर हो जाएगा, बी से बी का मल्टीप्लाई करेंगे बी स्क्वायर हो जाएगा। एक बार ए प्लस का ए बी आएगा और एक बार माइनस का ए बी आएगा, दोनों कैंसिल आउट हो गए, हमारा सिर्फ A square minus B square ही बचेगा। अब इसकी हेल्प से क्वेश्चन करेंगे, हमारे पास ए की जगह क्या है, हमें हंड्रेड, हंड्रेड का स्क्वायर, फिर माइनस बी की जगह हमारे पास क्या है फोर, तो फोर का स्क्वायर। जब हंड्रेड का स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास टेन थाउजेंड और फोर का स्क्वायर करेंगे हमारे पास सिक्सटीन। अब यहाँ से कैरी लेंगे टेन हो जाएगा, टेन में से सिक्स गए फोर, यहाँ से नाइन नाइन में से वन गया एट और फिर आपका नाइन और फिर आपका नाइन। तो this is your answer. तो dear students complete the this questions. If you like our video then subscribe this channel. Thank you, have a nice day.